ये है SDH कंपनी की बेस के लिए श्पेशल वायर जो आप इस वीडियो के अंदर ये वायर देख रहे हो SDH कसेतिया डीजे हाउस ये 248 नंबर की इतार है 100% औरजिनल गेज होता है इसके अंदर जो हमारी खुद की बनाई हुई तार है इसके अंदर manufacturing date तक भी लिए देखिए December 2022 ये प्योर रबड की तार होती है इसके अंदर दागा वगारा यूज नहीं किया होता देखिए इसके अंदर कोई दागा वगारा यूज नहीं किया होता और गेज देखिए तार का कितना अच्छा है और ये फर्ष्ट कोपर के उपर बनी होती है लिखने को तो 248 कोई भी लिख सकता है लेकिन कई बंदे इसके अंदर second का कोपर यूज कर सकते हैं इसकी finishing देखिए कितनी है जो कि second कोपर के अंदर नहीं आती और ये एक rubber की wire होती है जो सर्दियों में कभी hard भी नहीं होती है इस तरह इसकी fitting होती है ये वाली इसके अंदर ये दोनों तारे fix हो जाती है गूमने के बाद इसके अंदर red और black तार इसके अंदर गूमती भी नहीं है जिससे को resistance बनती हो जो मतलब की base आज अवाज दे रही है तो 6 मिने बाद वो अवाज भी नहीं रहती उसकी इसमें ये भी problem नहीं आती कभी ये देखिए तो इस wire के अंदर कोई ठगी दोखा नहीं है इस wire के हर एक गेज गज के बाद यहां पे एक number लगा हुआ है जैसे 31 number ना 31 गज होगी त इसके अंदर कोई ठगी तोखा नहीं है हर गज के बाद उसके उपर number आएगा कई दुकांदर अपना पेरा मीटर गल्ट मापते हैं और तार कम रेट में बेच देते हैं इस ठगी दोखे से बचिए इस तार के उपर हर गज के बाद एक गज लिखा हुआ है भी इतने गज क है और SDH कमपनी सेतिया डीजे हाउस की 248 तार है यह बेस के लिए श्पेशल तार बनाई हुई है यह कभी हाड नहीं होगी चाहे आप इसको बरफ पे रख देना अगर एक्सपेरिमेंट करना है तो इसको आप फ्रिज में रख सकते हो सुबह निकालोगे तो ऐसे बिल्कु के उपर आपने यह तार नहीं यूज की ना तो समझ लो आपने बेस चलाई ही नहीं बड़ी ही अच्छी क्वालिटी की वायर है यह बेस के लिए SDH 248 नमबर 2 कोर के अंदर